हेलो दोस्तों, मैं रोहित वर्मा आज मेडिवल हिस्ट्री के जो है आपको क्वेश्चन करवाऊंगा मध्यकालीन भारत के, ठीक है। तो जो कुछ क्वेश्चंस बचे हुए थे उनको हम कवर अप करेंगे आज। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। तो बढ़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following was the head of the department dealing with religious affair? Mughal time के दौरान, सॉरी दिल्ली सल्तनत के दौरान यहाँ पे पूछा गया है कि रिलीजियस अफेयर्स जो होते थे, धार्मिक जो भी काम होते थे, ठीक है, उनको जो हैंडल करता था, डील करता था, उस डिपार्टमेंट के हेड को जो है वो क्या कहा जाता था, ठीक है। ये क्वेश्चन था लास्ट क्लास का, सदर उस सदर जो है वो कहा जाता था। तो आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट करते हैं। ये लास्ट क्लास का था। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, who was considered as the last powerful Mughal ruler of India? Mughal ruler बताइए, लास्ट मुगल रूलर, ठीक है, जो कि पावरफुल था। लास्ट नहीं पूछा उन्होंने, पावरफुल भी बोला हुआ है, ठीक है, साथ में। अगर तो बात कर रहे हैं लास्ट की, तो लास्ट कौन सा हो जाएगा? बहादुर शाह टू हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बहादुर शाह टू जो है ये लास्ट हो जाएगा। और पावरफुल की बात कर रहे हैं मेरे भाई, तो पावरफुल हो जाएगा औरंगज़ेब। कौन सा हो जाएगा? औरंगजेब जो है ये पावरफुल हो जाएगा। तो बात कर लेते हैं स्टार्टिंग के पहले चार पांच रूलर्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, उनके नाम याद कर लो सीक्वेंस वाइज, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कुछ एग्जाम में ऐसे पूछ लेते हैं सीक्वेंस वाइज, ठीक है, कि क्रोनोलॉजिकली अरेंज करके बताओ इनको। तो सबसे पहले नाम लिख लो, सबसे पहले है बाबर जो कि फाउंडर भी है, ठीक है, और दूसरे नंबर पर बाबर के बाद आ जाता है हुमायूं, हुमायूं आ जाता है। तीसरे नंबर पे आ जाता है अकबर आ जाता है। फोर्थ नंबर पे आ जाता है जहांगीर। पांचवें नंबर पे आ जाता है शाहजहां, शाहजहां आ जाता है। और छठे नंबर पे जो है वो आ जाता है औरंगज़ेब। ये जो आज ये छः बंदे जो लिखे हैं, छः नाम लिखे हैं, सिक्स नेम्स, इनके बारे में हम आगे डिटेल में जो है आज ऑलमोस्ट इन्हीं के ऊपर जो है क्वेश्चंस करेंगे। तो देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dash married Mehr un Nisa who gave the title Noor Jahan. Noor Jahan, simple सा बात है कि नूर जहां से शादी जो है वो किसे की, की किसने की थी, ठीक है। नूर जहां है वो मेहर उन निसा को जो है वो टाइटल दिया गया था, किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था जहांगीर के द्वारा। किसके द्वारा? जहांगीर ने जो है इसे ये टाइटल दिया था। तो मोस्टली जो है अभी क्वेश्चन बनता है वो यही नाम से बनता है कि नूर जहां से, कि नूर जहां के हस्बैंड कौन है, जाए इस टाइप का, ठीक है। तो कौन सा रहेगा? ऑप्शन नंबर बी जहांगीर वाला जो आंसर बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The last Mughal ruler was, अंतिम मुगल शासक कौन था? Bahadur Shah one, Bahadur Shah two, Jandar और या फिर मोहम्मद शाह। तो जैसे आपको फर्स्ट क्वेश्चन में बताया, बहादुर शाह टू जो है ये रहेगा लास्ट मुगल रूलर, ठीक है। और इसका एंड कैसे हुआ था? Arrest by British army, British army के द्वारा अरेस्ट कर लिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, During Akbar reign who was the finance minister of Mughal empire? Mughal empire का फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो कौन था अकबर के टाइम पीरियड पे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। तो क्या आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर डी, राजा तोडरमल जो है, राजा तोडरमल, ये बिल्कुल सही आंसर रहेगा। और फाइनेंस मिनिस्टर को जो उनकी भाषा में क्या बोला जाता था मेरे भाई? तो वो बोला जाता था दीवान ई अशरफ। क्या बोला जाता था? दीवान ई अशरफ जो है इसे बोला जाता था। ऑप्शन नंबर डी इसमें सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the ruler credit for building the Grand Trunk Road? G T road जो है वो किस शासक ने बनाया था? G T road, Grand Trunk Road या जीटी रोड आपका ये वो कौन से रूलर के द्वारा बनाया गया है? तो शेर शाह सूरी जो है, शेर शाह सूरी के द्वारा बनाया गया है ये रोड। इसकी आप लेंथ कह सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेटली का मतलब होता है कि लगभग, ठीक है, ऐसा नहीं है कि एग्जैक्ट इतनी ही है। Approximately three thousand seven hundred and ten kilometre की लेंथ है। और ये कहाँ से कहाँ तक है? Between Pakistan to Bengal, Pakistan से बंगाल तक जो है, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक है? पाकिस्तान से लेके बंगाल तक है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following was not commission by emperor Shahjahan? इनमें से कौन सी ऐसी चीज़ है जो शाहजहां ने नहीं बनाई है? मोस्टली देखो अगर शाहजहां के ऊपर क्वेश्चन आएगा ना तो यही पूछेंगे कि इसने क्या बनाया है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लिख लो जो शाहजहां के द्वारा बनाई गई हुई हैं। तो एक आ जाएगी मोती मस्जिद, मोती मस्जिद आ जाएगी एक नंबर। दूसरा नंबर मोती मस्जिद के द्वारा, सॉरी मोती मस्जिद के बाद जो है वो आ जाएगा शालीमार गार्डन, शालीमार गार्डन आ जाएगा। क्लियर। शाहजहानाबाद ये भी शाहजहां के द्वारा बनाया गया है। रेड फोर्ट जो है ये भी उसकी के द्वारा, जामा मस्जिद भी उसी के द्वारा बनाई गई है। हमारा आंसर इसमें क्या रहेगा? हमारा आंसर रहेगा option number D. Humayun tomb जो है ये किसके द्वारा बनाया गया है? हुमायूं की वाइफ के द्वारा, बाय his wife, उसकी बीवी के द्वारा जो है ये बनाया गया है। तो उसकी बीवी का नाम क्या है? हाजी बेगम। क्या नाम है? हाजी बेगम उसकी बीवी का नाम है। क्लियर। तो इसके द्वारा जो है हुमायूं टूम बनाया गया है, जो कि कहाँ पर है? दिल्ली में है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। During the reign of which Mughal emperor Chahar Taslim और जैमिनोवोस जो है मुगल कोर्ट में कौन सा राजा था तब रूलर था जब ये इंट्रोड्यूस किया गया था? ये है क्या एक्चुअल में? ये विश करने का तरीका एक टाइप का, ठीक है, उनके फॉर्म में। तो फोर्टी सेवन्थ क्वेश्चन नंबर, तो आंसर रहेगा इसका शाहजहां, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही रहेगा। शाहजहां के बारे में कुछ और फैक्ट्स जो हैं वो हम जान लेते हैं। शाहजहां जो हैं इनकी आपको पता है ना एक वाइफ थी मुमताज़ करके, मुमताज़, जिनकी याद में इन्होंने ताजमहल बनाया था, शाहजहां ने ताजमहल बनाया था। इसके बाद मुमताज़ जो है, मुमताज़ की डेथ हो जाती है कब? जब वो फोर्टीन्थ नंबर के अपने चाइल्ड को बर्थ देने वाले होते हैं, ठीक है। जब फोर्टीन्थ नंबर का उनका चाइल्ड होने वाला होता है तब उनकी डेथ हो जाती है। फिर उनकी डेथ के बाद क्या होता है, शाहजहाँ जो है ये शादी करता है किससे? अपनी बेटी से, married with his own daughter. अपनी बेटी से जो है ये शादी कर लेता है शाहजहाँ। और शाहजहाँ कहता है कि ये मुमताज़ की तरह दिखती है तो इसलिए मैं इससे शादी कर रहा हूँ, ठीक है। फिर जब इसकी मुमताज़ महल की जो है डेथ हो जाती है तो उसके बाद अपनी बेटी से जो है वो शादी कर लेता है। क्लियर है इतना, ठीक है। डेथ के बाद शादी होती है बेटी से। तो अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इन फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स, पंद्रह सौ छब्बीस में Babur defeat Sultan Ibrahim Lodi at. Babur ने पंद्रह सौ छब्बीस में इब्राहिम लोदी को जो है वो कहाँ हराया था? बाबर के आपको युद्ध मैंने याद करवाए थे, चार युद्ध हुए थे, ठीक है। उनमें से सबसे पहला जो युद्ध हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत में, पानीपत में हुआ था, जिसमें मैंने आपको एक छोटी सी ट्रिक बताई थी, पान खा चलगर, ठीक है। तो पानीपत में हुई थी जो कि इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुई थी, बाबर ने जिसमें इब्राहिम लोदी को हरा दिया था। तो ये आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, पानीपत जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा। Next question, what was the title given to the highest minister of Mughals? Mughal के जो मिनिस्टर्स थे उनमें सबसे हाईएस्ट टाइटल जो है वो किसे दिया जाता था? तो हाईएस्ट टाइटल जो था वो क्या था? एक तो था वज़ीर, ठीक है, या फिर दीवान। वज़ीर या फिर दीवान, इनमें से कोई भी रहेगा तो बिल्कुल सही आंसर होगा। ऑप्शंस में जो है वो मिसप्लेस हो चुका है, तो वज़ीर या दीवान जो है बिल्कुल सही रहेगा। मुगल के जो भी हाईएस्ट ऑफिशियल्स थे उनको या तो वज़ीर बोला जाता था या तो दीवान बोला जाता था। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? चौसा के ऊपर क्वेश्चन है। चौसा का बैटल जो है ये हुआ था, बैटल ऑफ चौसा। क्वेश्चन पूछते हैं डायरेक्टली, जैसे कि अभी पूछा भी है। तो बैटल ऑफ चौसा जो है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे कि बैटल ऑफ चौसा जो है वो किस वर्ष में हुआ था। तो ये हुआ था फिफ्टीन थर्टी नाइन में जो है बैटल ऑफ चौसा हुआ था। और हुआ किस किस के बीच में था? हुमायूं और किसके बीच में हुआ था? ये हुआ था शेर शाह सूरी के साथ। तो शेर शाह सूरी जो है इसने हुमायूं को हरा दिया था, ठीक है। शेर शाह सूरी ने हुमायूं को हरा दिया था। और ये जो शेर शाह सूरी है ये कौन था? तो ये अफगान था। कौन था मेरे भाई? तो शेर शाह सूरी अफगान अफगानिस्तान से आया था शेर शाह सूरी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which among the following is the mother tongue of Mughal? निम्नलिखित में से कौन सी मुगलों की मातृभाषा है? मुगलों की मातृभाषा की बात की जाए तो तुर्किश जो है इसमें बिल्कुल सही आंसर रहेगा, option number B. Option number B के जो साथ जो जो जा रहे हैं बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो तुर्किश मुगलों की मातृभाषा है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। Babur was the founder of Mughal empire in India subcontinent, he came to India from. Question में पूछा गया है कि बाबर जो है आप सभी को मालूम है कि मुगल एम्पायर का फाउंडर है, बट ये जो है ये आया कहाँ से था, किस जगह से जो है वो भारत में आया था। भारत जो है सॉरी बाबर बाबर जो है ये भारत में आया था, फरगाना से आया था, ठीक है। इसको दौलत खान दौलत खान जो है दौलत खान ने इसको इनवाइट किया था, दौलत खान ने इनवाइट किया था बाबर को। क्यों? क्योंकि इब्राहिम लोदी के साथ दौलत खान की कोई बात हुई थी, तो इब्राहिम लोदी ने जो है वो दर्द दबोचा था दौलत खान को। फिर दौलत खान ने अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए बाबर को जो है इनवाइट किया था। एक तो रीज़न हो गया ये, ठीक है। फिर आते ही जो है बाबर की लड़ाई हुई थी किससे, इब्राहिम लोदी के साथ पानीपत में पंद्रह सौ छब्बीस में। और सेकेंड रीज़न जो है वो क्या है कि मंगोल का इन्वेजन भी था, मंगोल का इन्वेजन हो गया था, मंगोल्स जो थे उन्होंने आक्रमण कर दिया था बाबर के वहाँ पे, तो उस वजह से भी बाबर को वहाँ से गद्दी सब कुछ छोड़ के आना पड़ा था। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी क्वेश्चन में कोई डाउट वगैरह रह जाए किसी स्टूडेंट को तो कमेंट बॉक्स में जो है वो बता सकते हैं, डेफिनेटली उनका डाउट जो है वो सॉल्व किया जाएगा। Next question, question number fifteen three, military commanders in Akbar empire were called. Akbar के जो एम्पायर था, अकबर का जो शासनकाल था, उस टाइम पे जो मिलिट्री कमांडर्स थे, कौन थे जो मिलिट्री कमांडर्स थे, उनको क्या कहा जाता था? तो मिलिट्री कमांडर्स को कहा जाता फौजदार जो है वो मिलिट्री कमांडर्स को कहा जाता था। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dash was the revenue administration and civil justice system in Bengal. हाँ देखिए, जो बंगाल में मुगल का जो एडमिनिस्ट्रेशन था ना, जिसमें सिविल डिपार्टमेंट आता था, ठीक है, और रिवेन्यू डिपार्टमेंट आता था, तो उनको जो है वो क्या कहा जाता था, या आप सिंपली कह सकते हैं वो किन के अधीन था, तो वो दीवानी के अधीन था। किसके अधीन? दीवानी के अधीन। तो ऑप्शन नंबर सी इसमें सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following had given the title of Sultan Buland Iqbal by Shahjahan. Shahjahan के द्वारा सुल्तान बुलंद इकबाल का टाइटल जो है वो किसे दिया गया था? सुल्तान बुलंद इकबाल का टाइटल जो है शाहजहां ने दिया था, और किसको दिया था? तो ये दिया गया था दारा शिकोह को। ऑप्शन नंबर ए, पूरा नाम लिख लो, दारा शिकोह जो है इसको जो है बुला सुल्तान बुलंद इकबाल का टाइटल दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, who introduce दू अस्पा सी अस्पा सिस्टम। दू अस्पा और सी अस्पा करके ये सिस्टम है, ठीक है, ये जो है ये किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो जहांगीर जो है वो याद रहेगा। ये फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं, मेडिवल हिस्ट्री में जितने क्वेश्चंस हैं ना मेडिवल हिस्ट्री में, याद रखना मेरी एक बात, मेडिवल हिस्ट्री में सभी सवाल फैक्ट्स पर आधारित हैं, ठीक है। ये ऑलमोस्ट फैक्ट्स पर रहेंगे, आपको याद करने पड़ेंगे। अगर आप इनके पीछे के कॉन्सेप्ट्स पढ़ने जाओगे तो बहुत जो है वो आपका टाइम वेस्ट होगा, तो उसका कोई जो है फ़ायदा नहीं है। सिंपली आप फैक्ट्स जो है वो याद कर लीजिए, रट लीजिए, जैसे आपको सूटेबल लगता है, जैसे आपको ठीक लगता है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following battle paved the way foundation of Mughal empire. इन्होंने पूछा कि भाई मुगल एम्पायर जो है उसकी आप कह सकते हैं, ऐसे बोलते हैं ना नींव रखी जानी, तो वो कौन सी बैटल है जहाँ से मुगल एम्पायर की नींव रखी गई थी। तो आपको जैसे पता है कि मुगल एम्पायर का फाउंडर कौन है, बाबर है। तो बाबर ने सबसे पहले यहाँ पे आके युद्ध कौन सा लड़ा था, पानीपत का फर्स्ट युद्ध लड़ा था इब्राहिम लोदी के साथ। तो बिल्कुल आंसर भी वही रहेगा, option number A, first battle of Panipat जो इब्राहिम लोदी के साथ लड़ा गया था पंद्रह सौ छब्बीस में लड़ा गया था। जब ये जीत गया था बाबर यहाँ से, तो फिर जो है इसका शासन जो है इन्होंने अपना शुरू कर लिया था, फिर मुगल एम्पायर बना लिया था इन्होंने। अगला क्वेश्चन है, who construct Humayun tomb in Delhi. Delhi में हुमायूं का जो मकबरा है वो किसने बनाया है। जैसे कि ये क्वेश्चन पीछे भी हम डिस्कस कर सके हैं, तो हाजी बेगम जो है उसकी वाइफ, उसके द्वारा जो है ये मकबरा बनाया गया है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, who administration become a model. किसका जो है वो भाई एडमिनिस्ट्रेशन या प्रशासन काल जिसे आप कहते हैं, नॉर्मली हम कह सकते हैं कि ये बंदा शासन कर रहा है कर रहा है। जैसे करंटली मान लो अभी प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, ये प्राइम मिनिस्टर अभी किस टाइप से रूल कर रहे हैं, तो ऐसे ही कोई उनका होगा, हेड होगा जो वैसे रूल कर रहा था, जो आगे आने वालों के लिए जो है वो एक सीख बन गया था कि हाँ हमें भी उसकी तरह करना है, ये हमारे लिए बेनिफिशियल है या ऐसा वैसा कुछ भी आप कह सकते हैं। तो वो कौन सा था, तो वो था कौन सा, शेरशाह सूरी। तो क्वेश्चन नंबर उनसठ, शेरशाह सूरी का जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो एक मॉडल बन गया था, एक बहुत ही तगड़े लेवल का एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो शेरशाह सूरी ने किया था। फिर आने वाले जितने आगे के रूलर्स थे उन सभी ने भी उसको फॉलो किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Alamgir was the title of which Mughal emperor. Alamgir जो है वो कौन से मुगल एम्पायर का टाइटल है, किस मुगल एम्पायर को आलमगीर नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन नंबर साठ आंसर बिल्कुल सही रहेगा औरंगजेब। कौन सा आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सी, औरंगजेब जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, during the rule of which of the following dynasties Timur invade India. Timur जो है आप सभी को मालूम है, तैमूर जो है इसने भी जो है इन्वेड किया था, आक्रमण किया था भारत में। तो पूछा यह गया है कि तब जो है वो कौन सी डायनेस्टी थी, तो तब कौन सी डायनेस्टी थी, तो तुगलक वंश, जहाँ फिर आप कह सकते हैं तुगलक डायनेस्टी जो है तब थी जब ये इसने आक्रमण किया था। किसने, तैमूर ने आक्रमण किया था। ये सीधा सीधा क्वेश्चन बन जाएगा कि तैमूर ने कब आक्रमण किया था, ठीक है, तो तब थी तुगलक डायनेस्टी। या फिर ऐसे पूछ लेंगे कि कब किया था, तो थर्टीन नाइंटी एट, तेरह सौ अठानवे में किया हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which dynasty of Delhi Sultanate ruled for the shortest time. Delhi सल्तनत की किस डायनेस्टी ने सबसे छोटे टाइम तक रूल जो है वो किया है? सबसे छोटे टाइम तक किसने रूल किया है? तो खिलजी कहाँ है? तो ऑप्शन नंबर ए, खिलजी वाले जो हैं, खिलजी डायनेस्टी ने, इसने सबसे कम समय तक रूल किया है। कल मैंने आपको बताया था कि सबसे ज़्यादा टाइम तक रूल किसने किया है, वो भी बताया था, और खिलजी जो है ये मैंने आपको कल भी बताया था कि सबसे कम टाइम तक रूल खिलजी वालों ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the foreign traveller is not correctly match. Foreign travellers के नाम दिए हुए हैं, ये सभी फॉरेन ट्रैवलर्स हैं, इनमें से बताना है कि कौन सा जो है वो मैच नहीं कर रहा है। बात करते हैं सबसे पहले मार्को पोलो की, तो ये इटली से है, बिल्कुल सही रहेगा। इवन बतूता मोरक्को से है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही रहेगा। पीटर, तो मेरे भाई पीटर जो है ये चाइना ना होके तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इंग्लैंड आ जाएगा। पीटर कहाँ का आ जाएगा, इंग्लैंड आ जाएगा। ये तो आप ना अगर आपको नहीं भी पता था आप तब भी गेस लगा सकते हैं, क्योंकि चाइनीज़ जो है ना उनके नाम ऐसे नहीं है, पीटर शीटर ये नाम नहीं है, उनके अलग ही नाम है, ह्यून त्सेंग, फाहिन, ये वो ऐसे उल्टे पुल्टे नाम हैं, ठीक है। तो आंसर कौन सा रहेगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर रहेगा। तो पीटर जो है वो कहाँ से आएगा, इंग्लैंड से रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फतेहपुर सिकरी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, ऑलमोस्ट सभी एग्जाम्स में पूछा जाता है। फतेहपुर सिकरी जो है founded as the capital of Mughal emperor, Fatehpur Sikri को मुगल एम्पायर की कैपिटल बनाया गया था किस शासक के द्वारा? तो अकबर जो है इसमें बिल्कुल सही आंसर रहेगा। कौन सा आंसर सही रहेगा? Option number D Akbar. Next question है question number sixty five, Gulbadan Begum had written Humayun Nama. Gulbadan Begum जो है इसने हुमायूं नामा लिखा था। हुमायूं नामा किसके रिलेटेड था? हुमायूं के रिलेटेड था। और क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि गुलबदन बेगम जो है ये हुमायूं की क्या लगती थी, ठीक है। तो गुलबदन बेगम हुमायूं की क्या लगती थी ये पूछा गया है। इसके साथ ही एक और एडिशनल चीज़ बनती है कि इन्होंने जो भी चीज़ें प्रोवाइड की, जो भी मटीरियल प्रोवाइड किया, प्रोवाइड मटीरियल कह लीजिए, उसके रिलेटेड जो भी हुमायूं के रिलेटेड जो भी चीज़ें की प्रोवाइड, ठीक है, वो किस किस ने की थी? हुमायूं की सिस्टर उसने की थी, किसके साथ रल के मिलके, हाफ ब्रदर। हाफ ब्रदर का मतलब नहीं मालूम मुझे कि इसमें क्या होता है, बट मेंशन किया गया है एन सी ई आर टी में कि हाफ ब्रदर के साथ मिलके की गई थी, जिसका नाम था कामरन मिर्ज़ा। हाफ ब्रदर मेरे ख्याल से ऐसा हो सकता है कि पहले भाई होगा, बाद में शादी कर ली होगी उसी से, ठीक है, तो पहले भाई होगा फिर शादी कर ली होगी तो हाफ ब्रदर हो गया, ऐसा हो सकता है, बट मैं कुछ कह नहीं सकता अभी, ठीक है। तो गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम हुमायूं की क्या लगती थी? तो बहन लगती थी, ठीक है। और किन किन ने मिलके जो है हुमायूं नामा लिखा था, उनकी सिस्टर का मेन रोल था और उसके साथ उसका हाफ ब्रदर कमरान मिर्ज़ा का भी रोल जो है वो रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, with which Mughal ruler Moti Masjid. Moti Masjid पीछे करवा चुका हूं आपको, मोती मस्जिद किसने की थी? तो शाहजहां ने। किसने? शाहजहां ने की गई थी मोती मस्जिद इसके द्वारा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, whose reign was called the golden age of Mughal architect. Mughal architect जो है उस टाइम का गोल्डन एज जो है वो किस शासक के टाइम पीरियड को कहा गया है? किसको कहा गया भाई? तो शाहजहां को कहा गया। क्यों कहा गया? आर्किटेक्चर का मतलब समझते हैं कि बिल्डिंगें बनाना, इमारतें बनाना, वो आता है आर्किटेक्चर के अंदर। तो नॉर्मल सी बात है, सब चीज़ें जो है ऑलमोस्ट शाहजहां ने बनाई हैं। लाल किला कह लो, रेड फोर्ट हो गया, ठीक है, फिर शालीमार गार्डन हो गया, उसके सिवा शाहजहानाबाद हो गया, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि इसी ने बनाई हैं, ठीक है। मोती मस्जिद बनाई है, लाहौर फोर्ट बनाया है, बहुत सारी। तो शाहजहां ऑप्शन नंबर सी इसमें बिल्कुल सही और करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे बात की गई है बैटल ऑफ प्लासी की। तो सबसे पहले प्लासी का जो युद्ध है वो कब हुआ था? सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि प्लासी का युद्ध जो है वो कहाँ पर, सॉरी कहाँ पर नहीं, कब हुआ था? तो सेवनटीन फिफ्टी सेवन में हुआ था। कब हुआ था? सेवनटीन फिफ्टी सेवन पे हुआ था। तो इन्होंने बोला है कि सेवनटीन फिफ्टी सेवन में जब प्लासी का युद्ध हुआ था तब कौन सा मुगल शासक जो है वो शासन कर रहा था? तो आलमगीर टू। कौन सा? Alamgir two. Option number A बिल्कुल सही और सटीक रहेगा, ठीक है। सभी दोस्त लास्ट में एनालिटिक्स कर लीजिएगा अपने क्वेश्चंस का, थर्टी क्वेश्चंस की क्लास रहेगी, उसमें देख लीजिएगा कि थर्टी में से आपके अप्रॉक्सीमेटली लगभग लगभग कितने तक क्वेश्चंस जो हैं वो सही बैठ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यासुद्दीन तुगलक की बात की जा रही है कि ग्यासुद्दीन तुगलक जो है वो किसका गवर्नर, सॉरी कौन सी जगह का गवर्नर था अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड पे। ग्यासुद्दीन तुगलक अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड पे किस जगह का जो है वो गवर्नर था? तो इसमें हमारा आंसर क्या रहेगा? हमारा आंसर रहेगा पंजाब, ठीक है। उस टाइम पे उस टाइम पे पाकिस्तान जो है वो नहीं बना हुआ था, पाकिस्तान नाइनटीन फोर्टी सेवन में बना है, जो कि अभी करंटली जो जो पंजाब उस टाइम था, अभी करंटली वो क्या है, अभी पाकिस्तान है, अभी पाकिस्तान है। पाकिस्तान में कौन सी जगह? मुल्तान, मुल्तान में ये थे, ठीक है। वहाँ पे जो है ग्यासुद्दीन तुगलक जो है वो गवर्नर था अलाउद्दीन खिलजी का। तो हमें आंसर क्या करना होगा? हमें आंसर पंजाब ही करना होगा। अगर इनकेस पाकिस्तान आ जाए तो भी पंजाब ही करना होगा, क्योंकि ये टाइम जो है उस टाइम पे पाकिस्तान था नहीं, उस टाइम पंजाब की ही बात की जा रही थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, Who among the following got the Mahabharata translate into Persian and named it as Razman Meh? ठीक है, तो इन्होंने सिंपल सी बात क्या पूछी है कि किसने किसने जो है वो महाभारत को ट्रांसलेट किया था पर्शियन में, पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करवाया था और उसका नाम चेंज के ये रखा गया था रज़मान मेह, ठीक है, रज़मान मेह उसका नाम रखा गया था। <clears throat> तो ये किसने करवाया था? तो ये करवाई थी अकबर ने। क्या करवाई थी? महाभारत, इसको ट्रांसलेट किया गया था, ठीक है, ट्रांसलेट किया गया था। और ट्रांसलेट ये तो करवाई थी इसने, ये तो रूलर था, बट एक्चुअल में ट्रांसलेट जो है वो किसने, सॉरी ट्रांसलेट जो है वो किसने किया था? तो ट्रांसलेट किया था भाई फैजी, फैजी एंड कादिर बदौनी, ठीक है। फैज़ी और कादर बदौनी, इन दोनों ने जो है वो ट्रांसलेट इसको किया था। फैज़ी और फजल, ये मैंने आपको दो नाम बताए थे अकबर के कोर्ट पोइट में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो देख लो इनके ऊपर क्वेश्चन डेफिनेटली जो है वो बनने वाले हैं। क्लियर है? तो ये थी आज की क्लास। तो आज की क्लास के जितने भी क्वेश्चंस थे, आज की क्लास के क्वेश्चंस खत्म हो चुके हैं। तो यहीं पे हम जो है अपनी क्लास the and करते हैं। थर्टी क्वेश्चंस टोटल रहे हैं। थर्टी क्वेश्चंस में से अपने हिसाब से देख लीजिएगा कितने क्वेश्चंस आपके सही बैठ रहे हैं, किस लेवल की आपकी प्रिपरेशन जो है वो चल रही है। क्लियर है? तो मिलेंगे कल फिर से नए क्वेश्चंस के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।